इस वेब सीरीज का नाम lanka me danka ही क्यों आपको रखना पड़ा? कि Bhojpuri इंडस्ट्री को आमतौर पे कहा जाता है कि अश्लीलता से भरी इंडस्ट्री है, इस पर Ritesh Pandey क्या सोचते हैं?
कि आप Bhojpuri के किस गाने में, किस फिल्म में हीरोइन को बिकनी पे डांस करते हुए देखे हैं? Bollywood के हर तीसरे गाने में वो हीरोइन बिकनी पे डांस करती है, तो जो वो दिखा जो कर रहा है वो अश्लील नहीं है, जो कह रहा है वो अश्लील हो गया।
नमस्कार, मेरा नाम सत्यम पटेल है और आप अभी LiveCities देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ ऐसे शख्स मौजूद हैं जिनका कोई परिचय कराने का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि Bhojpuri के Bhojpuri जगत के सुपरस्टार सिंगर Ritesh Pandey जी हैं। सबसे पहले आपको हम बता दें कि Ritesh Pandey जी इस समय सासाराम में मौजूद है और सासाराम आए हुए इनकी पहली वेब सीरीज आ रही है lanka me danka, उसी के प्रमोशन में आए हुए हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे। सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल, सीधा सवाल, आपका ये पहला वेब सीरीज है, कैसा अनुभव रहा, क्या एक्सपीरियंस रहा,
जैसे हम लोग पहले से ही फिल्में करते आ रहे हैं, तो फिल्मों से थोड़ा सा अलग अनुभव तो है वेब सीरीज़ का, क्योंकि ये पार्ट वाइज आता है, एपिसोड वाइज आता है और किसी भी चीज़ को हम थोड़ा डिटेल में दिखाते हैं। जी,
कैसा अनुभव रहा आपका इसमें,
अनुभव बहुत अच्छा रहा। असल में जो हम लोग फिल्म किए हैं, वेब सीरीज़ किए हैं lanka me danka, ये डायरेक्टर्स हमारे Bollywood से विकी और कौशल जी, ये दोनों लोग Bollywood से ताल्लुक़ रखते थे, तो बहुत कुछ अलग सीखने को भी मिला और बहुत अच्छा अनुभव रहा वेब सीरीज़ का हमारा।
किस विषय पर आधारित है आपकी वेब सीरीज?
ये प्रायतः तो एक लव स्टोरी है, लेकिन जो शिक्षा का व्यवसायीकरण हो रहा है जिस तरह से आज हमारे समाज में, उसके खिलाफ हम लोग आवाज़ उठाए हैं।
तो अगला सवाल मेरा आपसे रहेगा, अक्सर एक चुनौती रहता है Bhojpuri इंडस्ट्री के सामने, क्या परिवार के लोग इसको बैठकर देख सकते हैं या फिर इसमें भी वैसा कुछ कंटेंट है?
बिल्कुल बिल्कुल, आप परिवार के साथ देख सकते हैं। और आज के डेट में देखिए, Bhojpuri की जो पिक्चरें भी हैं उनको भी आप परिवार के साथ बैठ के देख सकते हैं। वो सर्टिफिकेट देख लीजिए, किसी को you certificate मिलता है, किसी को यू ए मिलता है, उसके हिसाब से आप ये तय कर लेंगे कि ये परिवार के साथ बैठ के देखने लायक है या फिर अकेले में देखने लायक है।
अच्छा, इस वेब सीरीज का नाम lanka me danka ही क्यों आपको रखना पड़ा?
lanka me danka इसलिए है क्योंकि आज के डेट में कई सारी लंकाएं हैं जो करप्शन की लंका है। तो इस इस वेब सीरीज का जो नायक है वो जाके करप्शन के लंका में, जो शिक्षा माफियाओं के लंका में कैसे जाके डंका बजाता है, यही दिखाया गया है।
मतलब शिक्षा माफियाओं से रिलेटेड है, मतलब आपको भी लगता है कि इस समय जो है शिक्षा में बहुत ज़्यादा करप्शन हो गया और साथ साथ शिक्षा भी शिक्षा में माफिया लोग बहुत ज़्यादा हो गए हैं?
देखिए, जिस हिसाब से हमारा भारत का संविधान है, इसमें शिक्षा और स्वास्थ्य, इस पे हर एक नागरिक का समान अधिकार बताया जाता है।
तो वो समान अधिकार हमको मिलना चाहिए, सबको मिलना चाहिए। और जिस हिसाब से देखिए आज की डेट में शिक्षा का व्यवसायीकरण है, ये हमारे सामने ही नहीं है, आप सबके सामने है कि किस हिसाब से शिक्षा का व्यवसायीकरण हुआ है, तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाना अनिवार्य है।
आपसे अगला सवाल हम जानना चाहेंगे, बहुत लोग ये सवाल जानना चाहते हैं और बहुत जगह पूछा भी जाता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री को आमतौर पे कहा जाता है कि अश्लीलता से भरी इंडस्ट्री है, इस पर रितेश पांडे क्या सोचते हैं?
हम कह रहे हैं कि बिल्कुल अश्लीलता नहीं है हमारे भोजपुरी में। भोजपुरी इंडस्ट्री जो फिल्म इंडस्ट्री है, इसमें बिल्कुल भी अश्लीलता नहीं है। आप ये बताइए, मैंने दो दिन पहले भी पत्रकारों ने हमसे ये सवाल पूछा था, मैंने उनको बताया था कि आप भोजपुरी के किस गाने में, किस फिल्म में हीरोइन को बिकनी पे डांस करते हुए देखे हैं? मुझे नहीं लगता कि किसी फिल्म में और किसी गाने में आप लोग बिकनी पे हीरोइन को डांस करते हुए देखे होंगे। और Bollywood के हर तीसरे गाने में वो हीरोइन बिकनी पे डांस करती है, तो जो वो दिखा जो कर रहा है वो अश्लील नहीं है, जो कह रहा है वो अश्लील हो गया। बिल्कुल भी अश्लीलता नहीं है हमारे भोजपुरी में। हमारा भोजपुरी बहुत समृद्ध है। भोजपुरी में बहुत सारे अच्छे अच्छे गाने आ रहे हैं, अच्छी अच्छी फिल्में आ रही हैं। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे, देखिए आप भोजपुरी से हैं तो आप अपने घर की लोग अच्छी बातों को आगे करते हैं ना, तो हम ही खुद ही अगर भोजपुरी को अश्लील बोलेंगे तो बाहर वाले तो बोलेंगे ही। तो हमको अपने घर की, अपने भोजपुरी की अच्छाई को आगे करना है। भोजपुरी में जितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही हैं उसको आगे करना है और प्रण लेना है कि भोजपुरी को अश्लील नहीं बोलना है।
अभी देखा जा रहा है कि भोजपुरी इंडस्ट्री दो खेमा में बढ़ चुका है, एक आपका पवन खेसारी निरहुआ हो गए और दूसरा खेमा हो गया रितेश पांडे हो गए, राकेश मिश्रा हो गए और जो अंकुश राजा वगैरह हो गए।
जी
क्या आपको भी लगता है कि दो खेमा में भोजपुरी इंडस्ट्री बढ़ चुकी है?
नहीं नहीं, हमारा कोई खेमा नहीं है। हम ईश्वर की कृपा से एक अपना अलग रास्ता है हमारा। हम उसमें अप, पहले खेमा भी हम ही हैं, दूसरे खेमा भी हम ही हैं। हम किसी खेमेबाजी का हिस्सा नहीं है।
आजकल एक बन गया है कि अगर आप भोजपुरी में चर्चा में रहना है तो Facebook पे आ गए, रो दिए, गा दिए, एक दूसरे को गाली गलौज कर दिए, तो आपको आपका डिमांड रहेगा, लोग आपको पूछेंगे। ऐसा आप नहीं किया तो आपको लोग नहीं पूछेंगे, आपको साइडलाइन कर देंगे। इस पर आप क्या सोचते हैं?
हमको कहिए देखें आप Facebook पर रोते हुए।
Bhojpuri इंडस्ट्री के बहुत सारे कलाकार हैं, सुपरस्टार हैं, ये ऐसा करते हैं लोग।
ऐसा ऐसा नहीं है कि रोने से ही लोग पूछते हैं। आज देखिए भाई कितने पूछ रहे हैं हम लोग से, ये प्यार देख के दिल गदगद है कि इतना प्यार मिल रहा है। तो ये मानसिकता ठीक नहीं है कि हम Facebook पे आके कंट्रोवर्सी करेंगे तभी हमको लोग पूछेंगे। आप अच्छे से रहेंगे, अपने काम पे ध्यान देंगे तो भी लोग आपको, आपको पूछेंगे, आपको प्यार देंगे।
और ये पिछले कुछ दिनों से चर्चा का विषय बना हुआ था और पिछले साल भी चर्चा का विषय बना हुआ था कि जैसे पवन सिंह और खेसारी लाल, जब भी विवाद होता है दोनों लोगों के बीच तो रितेश पांडे स्टैंड इनका साफ नहीं पता चल पाता है कि किस तरफ है, इनका स्टैंड क्या है, कुछ रख नहीं पाते, सामने आके बोलते नहीं है, क्यों?
मैं देखिए, मैं आपसे पहले ही बताया कि मेरा स्टैंड कोई पूछे तो कि मैं मेरा स्टैंड क्या है, मेरा स्टैंड है सत्य के साथ। जिधर सत्य है, जिधर सच रहेगा, रितेश पांडे उधर रहेगा।
जाते जाते आखिरी सवाल और मेरा रिक्वेस्ट भी आपसे रहेगा कि जो आपकी वेब सीरीज है lanka me danka, इसका एक डायलॉग छोटा सा हमारे दर्शकों को अगर सुना देते हैं तो बेहतर।
अभी तक कितना रावण ही है, अभी तक कितना रावण ही है, लेकिन मजबूत जनशक्ति के अगर राम के नेतृत्व मिलल तो कोनो भी लंका में डंका बजावल जा सकेला।
तो कोनो भी लंका में डंका बजावल जा सकेला। अभी आप सुन रहे थे भोजपुरी सुपरस्टार रितेश पांडे जी को। स्पष्ट तौर पर उन्होंने अपने आने वाली वेब सीरीज के बारे में बताया, साथ ही साथ इन्होंने बताया कि आने वाले छः अगस्त को शाम में फिल्म जो है, वेब सीरीज जो है चौपाल ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हो रही है और इनकी पहली वेब सीरीज है जो कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज की जा रही है। ऐसी खबरों के लिए बने रहे LiveCities के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।